क्या आप नीन आने के बारे में कुछ बता सकते हैं? मैं लगबक 6 सालों से नीन आने की वज़ा से परिशान हूँ. तो क्या आप मुझे कोई आसान उपाए बता सकते हैं? कुछ लोग हैं जो अच्छे से सोते हैं पर वो नहीं जानते कि वो अच्छे से सोते हैं. कुछ लोग अच्छे से नहीं सो पाते क्योंकि उनका शरीर शायद कुछ तेर ही आराम चाहता है पर वो सोचते हैं शरीर और ज्यादा आराम चाहता है तो वो खुद ही परेशान हो जाते हैं मैं ऐसे कई लोगों से मिला हूँ जो बिल्कुल ठीक है लेकिन उन्हें लगता है कि वो परियाप नहीं सो रहें क्योंकि डॉक्टर के कहे अनुसार वो 8 घंटे नहीं सो रहें वो केवल 4 घंटे सो रहें हैं और सेहत मन्ध हैं तो ठीक है अगर आप सेहत मन्ध हैं नींद की कमी महसूस नहीं करते और दिन में 3-4 घंटे ही सोते हैं, तो ये बिलकुल ठीक है. ऐसी स्थिती में होना अच्छा है. और कुछ लोग अपनी मांसिक स्थिती की वज़े से नहीं सो पाते. कुछ लोग ऐसे भी हैं, जो अपनी कोशिकाओं या अपने वण्ष की वज़े से बनी स्थिती के कारण नहीं सो पाते. अगर आप वैसे हैं, सिर्फ तभी उसे ठीक करना मुश्किल है, जो कि आप नहीं हैं, ठीक है? आप अपने वण्ष की वज़े से उस थिती में नहीं हैं. अगर ऐसा होता, तो आपके शरीर की कोशिकाओं ही किसी न किसी कारण से आपको सोने नहीं देती, और ऐसा होने के बहुत से कारण है. तो अगर आप सो नहीं पा रहे तो मुझे लगता है आपको हमारा गार्डन डेपार्टमेंट जॉइन कर लेना चाहिए पूरा दिन, दिन में दस घंटे आप बाहर काम करेंगे फिर आपको नींद आ जाएगी, गहरी नींद अगर वो काम नहीं करता तो आसान तरीका है कि आप शुन्य मेडिटेशन में दिखशित हो जाएगी शामभवी से ऐसा होना चाहिए, ज्यादा तर लोगों के लिए शामभवी ऐसा कर देती है अगर शांभवी आपके लिए काम ना करे और अगर आप शुन्य ध्यान में दिक्षित हो जाएं तो आप देखेंगे कि उससे नींद की समस्या ठीक हो जाएगी अगर नींद की कोई समस्या है तो आप तो बिलकुल ठीक और खुश नजर आ रही हैं और अगर आप बिना नींद के खुश है तो ये बहुत अच्छा है हाँ, क्यूंकि नींद मृत्यू है हर दिन लोग मरते हैं छे घंटे, आठ घंटे या चार घंटे आप क्या चुनेंगे, कम मृत्यू या जियाद मृत्यू, हर दिन कम वित्यों अच्छी है, है न? सिर्फ जब इससे सेहत की समस्याएं हो रही हों, आप परिशान हों तब अगर काम करते समय आपकी स्थिती ऐसी हो